वेल्कम बैक दोस्तों स्वागा था आप सभी का एक और नए व्लॉग में तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम अपने बाड़ी में जो ताजी ताजी सब्जियां लगी हैं उन्हें तोड कर हम यहाँ पर सब्जियां बनाने वाले हैं तो व्लॉग के साथ बने रही है हम क बाड़ी में जो फ्रेश मटर है ताजी मटर उसको तोड रही हैं तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर मटर के कितने अच्छे पौधे लगे हुए हैं बहुत बड़ी बड़ी लंबी लंबी फलियां लगी हैं इनमें और सुनिया जी यहाँ पर तोड रही हैं बहुत सारे को आसानी से खाल जाते हैं बहुता रहा है इतना सब्जी के लिए काफी होगा जब भी यहां पे इनको खाने का मवन होता है यह आ जाते हैं चुपके से खाते रहते हैं तो बड़ी मुश्किल से इसको हमने बचाया हुआ है बच्चों के वज़े से बसता नहीं है देखिए य ऐसे खा जाते हैं बच्चे यहां पर तो आज हम यह मटर की सब्जी बनाएंगे मटर काफी तोड़ लिया है सुनिया जी ने और तोड़ोगे क्या नहीं इतना हो जाएगा काफी है आज के सब्जी के लिए और देखिए अभी वह मटर जब खतम हो जाएगा तो इधर के जो मटर हमने लगाए हैं और उधर जो मटर लगाए हुआ है वो बड़े हो जाएंगे फिर हम उनको खाएंगे और यह देखिए यहां पर लाल भाजी लगा हुआ है उस दिनों में यह भी बड़े-बड़े हो जाएंगे और यह पालक कल ही हमने बनाया था कल फिर से पालक बना देना सुनिया जी ठीक है कितनी बड़े बड़े पत्ते हो गए हैं तो इसको खायते रहेंगे तो जल्दी से यह फिर नए पॉधे इसके तयार होते रहेंगे नए पत्ते आए जाएंगे ठीक है तो यह देखिए दोस्तों एक आप मैं टेस्ट करके दिखाता हूं आपको कि इसको छिल के दीज़े मेरे को घर में मतर है या कुछ भी ताजी सब्जी जगाने का यह फायदा है काफ़ी स्वादिश्ट होता है यहां पर पूजा भी मांग रही है देखो इसके दाने दोस्तों काफी मीठे हैं बिल्कुल एकदम वहती ही सब्ची सब्जी बनाते हैं हम व्लॉग के साथ बने रही है दोस्तों और जिन्हों ने भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक ज़रूर किया करो पसेर भी कीजिए और दूसरा चीज मैं आपको बताता हूँ यहां से गाजर हमने उखाड के गाजर का हल्वा बना रही है सोनिया जी वो भी हम आपको दिखाएंगे वीडियो भी हम आपको दिखाएंगे कैसे हमने यहां से गाजर को उखाडे थे है और लगभग अभी हलवा बना रही है हलवा भी तयार होने वाला है तो दोस्तों देख सकते हो आप यहां पर हम गाजर की हलवा बना रही है हमारे बाढ़ी में जो फ्रेश रजलत था इसी से हलवा बना रही है हम अपने डाल के बास इसी तरह से उसको खांगे एक्दम सुखा वाला हलवा नहीं बनाते हैं हम लोग इसी तरह का हल्वा बनाएंगे और खाएंगे और देखिए यहाँ पर सॉनिया जी मंटर को नीच रही हैं मंटर के दाने निकाल रही है और ये शैटान खा रही है पुजा मत खाओ बैटा उसका सबस का तो यहां पर रितिका भी आ गई है मटर चिलने हैं आया बोलो तो चलो जल्दी से मटर को चिलो और खाना नहीं है ठीक है मटर को चिलना है और इसी में रखना है पुजा क्या करती है मटर चिलती है और मुँ में डालती है पुजा मुँ में नहीं डालना है ठीक है बोलो कि अंदेखो कैसे गाजर का हलबा बना रही है यह क्या कर रही हो दाल को बिलो रही इंग क्या है इसको गाढ़ा कर रही हो तुजा मैंने क्या गार था मटर को नुक सिर्फ चिलना खाना नहीं है तुम तो सब मटर को कऊ घा रही हूँ किया वब़ोला था था थीक है बॉला था ना चालो पूलो ठीक है नहीं खाओंगी नहीं खांगी लगेद यहां पर देखें सभी बच्चे मिलकर मटर छिल रहे हैं और ममी जी भी आकर मटर छिलने लगी है आज शाम की सब्जी है मटर के साथ में और क्या मिक्स करोगी गोभी वो भी ताजा गोभी मटर गोभी और मटर की ताजा ताजा सब्जी पूजा अभी भी तुम नहीं मान रहे हो खा रहे हो फूजा अच्छे खाना नहीं है कितना पकड़ी है और नहीं खाओ ठीक है बोलो तो दोस्तों मटर के साथ में गोभी मिक्स करके सब्जी बना अब लगभा खातम हो गया है दोस्तों अब लगभा खातम हो गया है दोस्तों कि वसे थोड़े से गोभी बच्चे हुए हैं चलो इसको तोड़ लो कि गोभी को हम खा जाएंगे और यह जो पत्ते हैं इनको हमारी जो गाय है उनको दे देंगे वह भी खाएंगी देखिए एकडम ताजा फ्रेश गोभी और फ्रेश मटर हमने तोड़ा है अब इसकी सबजी बनाएंगे आफी जबरजस्त सबजी बनता है दोस्तों फ्रेश फ्रेश सबजी खाने का मज़ा ही आ जाता है और तोड़ना है चलो एक और तोड़ने वाली है यह छोटा से एक इन दोनों को mix करके आलू के साथ में सब्जी बनाएंगी Sonia जी तो गोवी हमारा पूरा खतम हो गया यहां पर कुछ हमने बीज डाले हुए थे तो हमने बीज लाके रखे हुए थे पता नहीं वो गोवी का है या पत्ते गोवी का है पूल गोवी का है अभी पिल्कुल पता नहीं चल रहा हमें He यह कौन सा गोवी का पत्ता है वह बड़े हुंगे तो फिर इसको हम कहीं पर लगा देंगे यही पर लगा देंगे यह खाली हो जाएगा तब तक को 1arin दोस्तो हमारा गाजर का हल्वा बनकर तयार हो गया है यह देखिए गर्मा गर्म गाजर का हल्वा बिल्कुल फ्रेश गाजर हमारे बाड़ी का गाजर है अब इसको हम खाएंगे बहुत मज़ा आएगा आपको बस नहीं मिलेगा मेरे को नहीं मिलेगा कोई बात नहीं खा रहे हैं बहुत गर्म गरम है और फ्रेश गाजर का हल्वा तो बाद इसका कैसा है अच्छा बना है बहुत टेस्टी है मीठा कम है ज्यादा बना है पूजा कैसा बना है ममी मनाई है कैसा लग रहा है देडि है पूजा भी बहुत टेस्टी है बहुत टेस्टी है बहुत टेस्टी है से ज्यादा works पूजा तो मस्त खा रही है रितिका भी खा रही है विशा भी खा रही है गर्मा गर्म है थोड़ा धीरे से खाना ठीक है जीब जल जाएगा तो मैं भी अब खा रहा हूँ कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब कि बहुत टेस्टी है थीक है ज्यादा शक्तर भी बहुत ज्यादा नहीं है मेडियम है अच्छा है देखे मटर को भूंच के रख दिया है यहाँ पर और यह गोवी को भी भूंच रही है और उसके बाद इसमें मसाले मेर्चे अगरा डालके इसको रेडी करेगी ठीक है बाद में आपको हम दिख लाएंगे तो फाइनली दोस्तों हमारा मटर और गोवी की सबजी पग गया है यह देखिए तो दोस्तों मैं अभी खाना खा लेता हूँ उसके बाद आपसे मिलूंगा तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जाए हिन जाए भारत